Hello my YouTube family, once again welcome back to Arrow Gaming. मैं हूं एरो आईबी और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Free Fire versus Free Fire Max. दोनों में से आपके लिए कौन सा बेस्ट है, Free Fire Max में क्या क्या चेंजेस आगे देखने को मिल सकते हैं और Free Fire Max का यहाँ पे क्या मकसद है लाने का, ये सब कुछ इसी वीडियो में पता चलेगा। उससे पहले लगा लेते हैं इंट्रो और शुरू करते हैं वीडियो को। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे करेंगे graphic comparison, Free Fire versus Free Fire Max, कि उनके ग्राफिक्स में हमको कितना ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, इससे कुछ भी आपको नॉलेज बढ़े, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, because यहाँ पे Free Fire के टिप्स ट्रिक्स या फिर जितना भी Free Fire से रिलेटेड कंटेंट है वो आपको मिल जाएगा। तो फैमिली, यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो Free Fire और Free Fire Max दोनों ही हमारी स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब आप लोग को इसको देख के बताना है भाई कितना ज़्यादा फ़र्क नज़र आ रहा है, क्योंकि मुझे यहाँ पे Free Fire Max थोड़ा ज़्यादा स्मूथ लग रहा है और उसका रिजोल्यूशन भी थोड़ा बेटर लग रहा है, बट फिर भी कंफ्यूजन है, आप एक नज़र में नहीं बता सकते कि Free Fire Max कौन सा है, Free Fire कौन सा है। बट अब देखो गाइस, अभी आप एक नज़र में बता दोगे कि नीचे वाला है Free Fire Max और ऊपर वाला है नॉर्मल Free Fire, क्योंकि हम Free Fire Max में देख सकते हैं जो यहाँ पे ग्राउंड है, घास की क्वालिटी है, डिटेलिंग है काफ़ी अच्छी है, पेड़ों की डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है। इसके साथ साथ हम इफेक्ट्स भी देख सकते हैं अच्छे से नज़र आ रहे हैं, ऑब्स्टिकल्स देखें उनकी भी डिटेलिंग अच्छी है, तो वो बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है और देख के हम बोल सकते हैं भैया यही है Free Fire Max और यही हमने एक्सपेक्ट भी किया था। तो अब करते हैं एनालिसिस। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले लो, क्योंकि आईबी भाई एग्जाम्पल के बिना तो समझाते नहीं है। एक बगीचा है सेब का, ठीक है, वहाँ का जो माली है, तुम जाते हो उससे मिलते हो और कहते हो भैया एक सेब खिलाओ यहाँ का, मुझे टेस्ट करना है कि कैसा है इस बगीचे का सेब, ठीक है। और वो माली क्या करता है, जाता है एक ऐसे पेड़ से सेब तोड़ता है जिसके सेब उस पूरे बगीचे में सभी सेबों से ज़्यादा मीठे हैं, और वो सेब जब आप खाते हो तो आपको लगता है कि इस बगीचे के सारे सेब इतने ही मीठे होंगे। तो वैसा ही कुछ हुआ है, क्योंकि प्रमोशन टाइम पे जितने यूट्यूबर्स ने यहाँ पे प्रमोशन किया था तो उन्होंने जो ग्राफिक्स दिखाए थे वो bermuda max के ग्राफिक्स थे, Free Fire Max के नहीं। Free Fire Max का bermuda max एक पार्ट है, ठीक है, एक मोड है, यानी कि क्लैश स्क्वाड जैसा। तो यही कंफ्यूजन हुई, इसीलिए जब आप लोग ने अब यहाँ पे गेम खेला और नॉर्मल रैंक मैच खेले तो आपको लगा यार इसके ग्राफिक्स तो बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे हमारे नॉर्मल Free Fire के हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको नहीं लगा, क्योंकि वो जो ग्राफिक्स हैं वो bermuda max के हैं, ठीक है। हालांकि आपको वहाँ पे नए एनिमेशंस दिखे, स्मूथनेस पहले से ज़्यादा दिखी, रिजोल्यूशन बेटर दिखा एंड uh, कुछ साउंड इफेक्ट्स भी ऐड हुए हैं, बहुत चीज़ें ऐड हुई हैं, बट वैसे ग्राफिक्स नहीं है जैसे bermuda max के। और मैक्सिमम लोगों की एक्सपेक्टेशन थी कि वो bermuda max वाले ग्राफिक्स हमको पूरे Free Fire Max में दिखेंगे, तो वैसा क्यों नहीं हुआ, उसके पीछे क्या रीजन है, चलिए ये भी जान लेते हैं।
तो अब हम यहाँ पे डेवलपर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, मतलब जिन्होंने गेम को बनाया है उनकी नज़रों से देखते हैं कि क्यों उन्होंने जो bermuda max के एकदम बढ़िया वाले ग्राफिक्स थे वो Free Fire Max के हर एक मोड में नहीं डाले, ठीक है। सबसे पहला रीज़न ये है कि वो लोग यहाँ पे गेम को बैलेंस रखना चाहते थे, यानी कि जो Free Fire है और Free Fire Max है वो दोनों को बैलेंस रखना चाहते थे कि किसी को भी एडवांटेज ना मिले एक दूसरे के ऊपर। एग्जाम्पल के तौर पे अगर ये bermuda max वाली जो झाड़ी है ये पूरी Free Fire Max में हो जाती रैंक गेम में भी, तो क्या होता, अगर मैं इसके अंदर छुपता, अगर कोई सामने Free Fire Max वाला प्लेयर आता तो वो मुझे ना देख पाता, लेकिन नॉर्मल Free Fire वाला प्लेयर मुझे देख लेता, क्योंकि उसके में जो झाड़ियों के टेक्सचर हैं वो थोड़े से अलग हैं और जो Free Fire Max के झाड़ियों के टेक्सचर हैं वो थोड़े से बल्कि हैं। तो यही रीज़न है अनफेयर गेम प्ले ना हो, दोनों में डिफरेंस ना आए, यानी Free Fire और Free Fire Max में, इसीलिए जो bermuda max वाले ग्राफिक्स है वो Free Fire Max में नहीं डाले गए। समझ में आ गया ना। और दूसरा बड़ा सा ट्रिकी है, बट मैं एग्जांपल दूंगा तो समझ जाओगे, टेक्निकल है बहुत, मुझे अपने कंप्यूटर साइंस का ज्ञान फैलना पड़ेगा यहाँ पे। तो एग्जाम्पल के तौर पे तुम अपने मोबाइल में बहुत ज़्यादा सेटिंग में खुरपेची करते हो, ठीक है, मतलब बहुत चेंज चेंज करते हो सेटिंग में, लेकिन तुम हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखते होगे कि एक बार में एक दो ही सेटिंग में तुम छेड़छाड़ करते हो, मतलब खाली एक सेटिंग में छेड़छाड़ करते हो, फिर एक दो दिन टेस्ट करते हो कि भाई उसकी वजह से कोई दिक्कत तो नहीं आई मेरे फ़ोन में। अगर दिक्कत आती है तो तुम्हें पता रहता है कि हाँ हमने वो एक दो सेटिंग ही चेंज करी थी, उनको जाके वापस तुमने रीसेट किया और तुम्हारा गेम, अ, मोबाइल ठीक हो गया, ठीक है। बट अगर तुम एक बार में कई सारी सेटिंग चेंज कर दो अपने मोबाइल की, तो हो सकता है जब बाद में दिक्कत आए तो तुम कंफ्यूज हो जाओ कि भाई मैंने कौन सी सेटिंग चेंज करी थी जिसकी वजह से ये दिक्कत है। तो सेम उसी तरीके जो यहाँ पे हमारा गेम है bermuda max वाले जो ग्राफिक्स हैं वो Free Fire Max में भी हो सकता है डाले जाएं, लेकिन धीरे धीरे, जैसे आपने सेटिंग एक चेंज करी थी उसी तरीके से यहाँ पे ग्राफिक्स भी एक बार में नहीं डाल सकते सारे, वहाँ पे धीरे धीरे ग्राफिक्स डालेंगे, टेक्सचर्स ऐड करेंगे, ताकि ओवरऑल Free Fire Max में कोई दिक्कत नहीं आए। क्योंकि यहाँ पे उनको बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि जो नॉर्मल Free Fire है और Free Fire Max है उनके सर्वर सेम है। तो यही रीज़न है कि अभी हमको इस तरीके के ग्राफिक्स एक बार में Free Fire Max में नहीं दिखे हैं। तो Free Fire Max भैया इसलिए लाया गया है कि Free Fire ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को होल्ड करके रखे, पकड़ के रखे। कैसे? एक वो ऑडियंस जिनके पास डिवाइस लो एंड है, मतलब उनके साथ क्या हो रहा है कि इसी एप्लीकेशन में जब ग्राफिक इंप्रूव होते जा रहे हैं, इंप्रूव होते जा रहे हैं, तो जिनके पास लो एंड डिवाइस है उनमें लैग बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो ये दिक्कत ना हो इसलिए यहाँ पे एक सेपरेट एप्लीकेशन ले आई कि भैया अब कुछ भी यहाँ पे बढ़ाना होगा तो हम Free Fire Max वाली एप्लीकेशन में बढ़ाएंगे, ठीक है।
ताकि जो लो एंड डिवाइस यूजर्स हैं वो नॉर्मल एप्लीकेशन को यूज़ कर सके, उनको दिक्कत ना हो। एक तो ये हो गया, और दूसरा वो ऑडियंस जिनके पास हाई एंड फ़ोन है और जो चाहते हैं कि भैया हमें और अच्छे ग्राफिक्स चाहिए और गेमिंग एक्सपीरियंस और ज़्यादा अच्छा होना चाहिए क्योंकि उनके पास अच्छे डिवाइसेज हैं। तो यहाँ पे उनको भी सेटिस्फाइड कर रहे हैं जिनको ज़्यादा अच्छे ग्राफिक्स चाहिए हैं, और उनको भी सेटिस्फाइड कर रहे हैं, उनको भी यहाँ पे बिल्कुल खोने नहीं दे रहे हैं जिनके पास बहुत अच्छे फ़ोन्स नहीं हैं। तो दोनों ऑडियंस का यहाँ पे ख्याल रखा जा रहा है। यही टारगेट है free Fire Max का। एंड मेरा पर्सनल ओपिनियन बताऊँ तो यहाँ पे मैं अभी स्विच कर चुका हूँ Free Fire Max पे, बट अभी यहाँ पे थोड़ी बहुत दिक्कतें हैं वो भी फिक्स हो जाएंगी। जैसे साउंड का अभी थोड़ा थ्री डी साउंड का दिक्कत है, सराउंड साउंड का, बट वो सब जैसे ही, अ, नेक्स्ट पैच आएगा वो सब हमको फिक्स होती नज़र आ जाएंगी, क्योंकि जो डेवलपमेंट टीम है वो यही काम करती है भाई। जो चीज़ हमने बनाया है यहाँ पे ऑडियंस उसको टेस्ट करती है, फीडबैक देती है, फिर उसको भी ठीक किया जाता है। तो अब देखते हैं Free Fire Max आगे कितना ज़्यादा इंप्रूव होता है। ये तो थे मेरे पॉइंट ऑफ व्यूज़, और I think आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो बस चैनल को सब्सक्राइब करना, और गेम प्ले वीडियोस अब यहाँ पे आने वाली हैं बैक टू बैक, और इस तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियोस भी आएंगी, साथ ही साथ ई स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी वीडियोस आएंगी, टिप्स ट्रिक्स भी आएंगी, सब कुछ आएगा। बस उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना है चैनल को, बेल आइकन ज़रूर दबाना क्योंकि नोटिफिकेशन ही नहीं आती है तो यार दिक्कत होती है ना। और हाँ, जो यहाँ पे Arrow Gaming यानी आईबी भाई और एके भाई को बहुत ज़्यादा दिल से प्यार करते हैं, जो हम लोग को लाइव भी देखना चाहते हैं, वो हम लोग को Facebook पे फॉलो कर सकते हैं। और कल तो मेरी कास्टिंग है, बट हाँ रोज़ पाँच बजे से मैं स्ट्रीम करूँगा शाम में, तो आ सकते हो, साथ में टीम कोड भी बनाएंगे, खेलेंगे साथ में भी, और रैंक पुशिंग भी करेंगे, मज़ा आएगा बहुत। तो जो भी साथ में खेलना चाहता है, मैं ऐसे करूंगा कि दो प्लेयर या तीन प्लेयर अपने रखूंगा और एक प्लेयर बार-बार चेंज करूंगा ताकि वो लोग भी आके साथ में खेल सकें। तो बस Facebook पे भी फॉलो कर लेना, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। And yes, that's it for the day. मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care family.